आप लोगो ने मेरी ये चेर तो देखी होगी पिछले तीन सालों के अंदर मैंने जितनी भी वीडियो बनाई हैं यह उन सब में थी अब इसकी हालत से आपको अंदाज़ा तो होई रहा होगा कि यह कितनी ज्यादा इस्तवाल हुई है लेकिन जब भी मैं नहीं चेर लेने के लिए अपने वालेट को ठाता था तो उसकी हालत कुछ ऐसी होती थी बट दें टेक्सवार रीष्ट आट टो बी और लाइक कि तुम्हारी चेर किनी खराब हो चुकी है यहाँ आट भी आट वाट लाइक्ग किनी खराब है तो यहाँ प्राइट रहा है वाट यहाँ पिन गांट भी मैं बहुत ज्यादा खुछ यहाँ आट भी आट थे संट मी अच्छाल है पिन Finally, after waiting for a very long time, my chair finally arrived. इस video को हम तीन segments पर ब्रेक करेंगे Segment No.1 is why I wanted to buy a new chair. Segment No.2 is unboxing and assembling time-lapse. And Segment No.3 is pros and cons of using this chair. Finally, मैं अपना एक conclusion दे दोगा के is it actually worth it or not. तो बगए time waste के, let's start off with Segment No.1 अब मेरा chair को बदलने का main reason यह था कि मेरी chair unbranded थी, looks में इतनी खास नहीं थी और secondly इतनी comfortable भी नहीं थी. मेरे दिन के 10-11 हिंटे तो आराम से अपने PC पर गुजर जाते हैं, तो कमर में दर्ग और गर्दन में दर्ग तो जैसे rose का मसला है. इसका एक ही solution था कि मैं एक अच्छी chair के अंदर invest करूँ. अब लेने को तो मैं एक office chair भी ले सकता था, बट मेरे लिए personally looks और comfort दोनों equally important है. As I make videos, तो मेरी chair मेरी हर वीडियो के अंदर नजर आती है, तो I wanted something जो comfortable होने के साथा looks में भी अच्छी हो. हुआ है झाल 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 अब लोग सोच रहोंगे कि मैंने पूरी डीटेल यू नहीं दी बिल्ड करते हुए तो यार बहुत ही असान काम है सिंप्ली बस एक दफा मैनुवल पढ़ ले आप इसली इसको सेंबल कर सकते हैं मैं आप लोग का टाइम नहीं वेस्ट करना चाहता था कि पर लेप स्क्रू लगा हैं पर इसको टाइट करें विकॉज ये काम ताप खुद भी करी सकते हैं इसको देखते ही आपको फील होता है आपको फील होता है एक अच्छा सा दिजाइन मना हुआ है विचा सिंग मडेक इंप्रॉइड इंट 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 जी हां ये कोई स्टिकर नहीं है इस ऐक्शली इंब्राइड ओं जाना। अ फील इंट इस हैं अच्छिली इंट इंट इंटे पॉल एदर यानिर्मिभू में भी अगर जादा इसको जुज करेंगे आपको ये नहीं अगा कि फ्टॉटिंग हो रही है important features की बात करें तो इसके अंदर 2D adjustable armrest है metal base है which I think is really good मेरी पिछली चेर के अंदर metal base नहीं थी which is the main reason it started wobbling this chair also has a class 4 gas lift cylinder अब I don't know कि और कितने type के cylinder होते हैं but use-wise this was much of an improvement in front of my old chair इस चेर के साथ आपको neck support और lumber support भी मिलती है जो शुरु शुरु में आपको थोड़ी सी uncomfortable लग सकती है because it forces you to sit in a straight posture but trust me it will solve 80% of your backbone issues हम लोग बहुत जुक कर बैठते हैं which increases the risk for backbone issues but a good gaming chair can really help lower that risk and of course like every other gaming chair this chair can also go back to 180 degrees था कि आप ये करके अपने आपको cool समझ सकें या मेरी तरहां सो सकें और अगर लास्ट के कुछ features की बात करें तो this chair has a top speed of 5 km per hour just in case आप इस से race लगाने का सोच रहे हैं इस chair के अंदर मुझे ऐस सच कोई कौन नदर नहीं आया लेकिन Zygmatek वालों ने का था that this chair is comfortable लेकिन जब मैंने इसको टेबल के पास बुलाया तो ये नहीं आई comfortable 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 hocus pocus comfortable अजीब जूट बोलते हैं Zygmatek वाले conclusion में I would say that having a gaming chair is really amazing specially अगर आप दिन में 10-10 केंटे अपने table पे बैठे रहते हो तो table पे मत बैठा करें chair पे बैठा करें वैसे तो ergonomic office chairs भी एक अच्छा option है but personally मुझे looks में वो इतनी अच्छी नहीं लगती तो अगर आप एक ऐसी chair ढूण रहे हैं जो comfortable भी हो और looks में भी अच्छी हो तो the Zygmatek hairpin is a really good choice अगर प्राइस की बात करें तो इस chair की price around 30-31,000 है which is fine to be honest अगर आप इसको compare करें कूगर और रेबल की chair से तो वो इससे कई ज्यादा expensive है अगर कोई मुझे कहें कि यार एक दफ़र 30,000 खर्च कर लो and it will fix all your backbone issues तो मैं खुशी-खुशी कर लूँगा क्योंकर मुझे पता है that spending this money now will prove to be beneficial in the future as well secondly, this chair also comes with one year gas cylinder warranty तो कोई issue हो तो you can easily claim that overall, I am super satisfied with this Zygmadek chair I really wish के black or white color में भी ये पाकिस्तान में अविलिबल होती तो it would have really matched my upcoming setup अगर आप ये चेर लेने में इंट्रेस्ट हों तो text on where are the official distributors of Zygmadek in Pakistan उनकी website और Facebook page मैं नी चेर दिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप वहाँ से contact करके उनसे चेर पर चेस कर सकते हैं So yeah guys, that is it for the video I hope you guys enjoyed अच्छी लगी हो तो like कर देना अच्छी ना लगी हो तो as usual mobile holder के dislike कर देना और हाँ मुझे Instagram पे follow कर लो at thehashtroff official and I'll see you guys with a brand new video in just a few days till then take care, have fun, stay safe, peace out